Python एक प्रोग्रामिंग language है और ये हाई लेवल की प्रोग्रामिंग language है। बहुत ही आसानी से सीखी जा सकती है, बहुत सिंपल है और आजकल इसका यूज़ बहुत ही ज़्यादा हो रहा है because machine learning या डेटा साइंस वगैरह में ये बहुत ही यूज़फुल है। तो आप शुरू करते हैं, लेकिन Python सीखने से पहले जो भी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस होते हैं, जो भी लोग पूछते हैं कि यार ये Python क्या है, क्यों सीखे, क्या बेनिफिट होगा, किसने बनाया, क्यों बनाया, क्यों यूज़ करे, कहाँ पे यूज़ करे, तो इन सब टाइप के कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि लेस उसको पहले देखते हैं और फिर आगे हम Python की कोडिंग शुरू करेंगे। तो अगेन जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि भाई ये Python है क्या, इसका करे क्या, हम लोग सीख के मतलब फ़ायदा क्या होगा हमें, और कुछ और क्यों ना सीखे, Python ही क्यों सीखे। तो Python जो है एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग language है। Python बहुत ही सिंपल है, यानी कि इसका syntax वगैरह जो है बहुत आराम से आप सीख सकते हो, आपको कुछ ज़्यादा इसमें ताम झाम नहीं करना पड़ता है। और जो इसका वे ऑफ राइटिंग है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा काम आप बहुत ही कम कोड में कर सकते हो। अगर जावा वगैरह में सेम काम आप करने जाओगे तो आपकी अच्छे से लग जाएगी, क्योंकि जावा में मतलब बहुत ही चीज़ें लिखनी पड़ती है यार। अगर आपको छोटा सा एक प्रोग्राम भी लिखना है तो आपको सौ चीज़ें पहले लिखनी पड़ेंगी, फिर जाके आपको उस प्रोग्राम का आउटपुट मिलेगा। Python में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Python में बस आपने Python सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया और उसके बाद नोटपैड खोला, नोटपैड में आपने प्रोग्राम लिखा, दो लाइनें लिखी और आपको आउटपुट मिल गया। तो मतलब बहुत ही ईजी है। अगेन मतलब कुछ चीज़ें इसमें हो सकता है कि परफॉर्मेंस वगैरह के कुछ थोड़े बहुत इशू होते हैं Python में, जो कि बहुत से लोग इसलिए Python को प्रीफर नहीं करते थे पहले, लेकिन आजकल वो चीज़ें काफ़ी दूर हो गई हैं और Python फिर से top one of the top language में आ गया है, जो कि लोग सीखना चाह रहे हैं, जिसमें लोगों को जॉब्स वगैरह मिल रही है। तो Python की जो कुछ चीज़ें हैं जो मतलब मेन फीचर्स हैं उसके बारे में बात करते हैं। Python object oriented programming language है। मतलब अगेन मैं इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहता। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग language, अगर आपने कोई और प्रोग्रामिंग language नहीं सीखी है तो आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको इग्नोर कर सकते हो। Basically object oriented programming language आप समझ लीजिए ऐसी लैंग्वेज है जिसमें काफ़ी हाई लेवल की चीज़ें होती हैं और मतलब अगर आपका बेसिकली बहुत से बेनिफिट्स होते हैं। फॉर नाउ इतना आपके लिए बहुत है और बाद में हम लोग समझेंगे कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग language क्या है, क्या फीचर्स हैं इसके और कौन सी ऐसी फीचर्स होते हैं जिससे एक प्रोग्रामिंग language को ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग language कहा जाएगा और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से उसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग language नहीं कहा जाएगा। और Python सिंपल है, ये सब चीज़ें तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हैं। अब Python में बहुत सी चीज़ें ऑलरेडी बनी हुई हैं, तो हम बस Python को यूज़ कर सकते हैं और हमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसके लिए हमें कोड नहीं लिखना पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हो कि मैं अपना कंप्यूटर शट डाउन कर दूं, तो ऐसी चीज़ें और ऐसी libraries, या लेसे आप चाहते हो आपको कोई बहुत बड़ी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करनी है, या लेसे आपको कोई असाइनमेंट मिला है स्कूल में, आपको कोई मैथमेटिकल फंक्शन मिला है, आपको लेसे आप मैथमेटिक्स सीखना चाहते हो, आप मैथमेटिक्स के आपके कुछ सम मिले हैं, आप उसको उसको सॉर्ट आउट करना चाहते हो या उसको हल करना चाहते हो Python को यूज़ करके, तो ये सब चीज़ों के लिए ऑलरेडी libraries वगैरह बनी हुई हैं, तो आप बस उसको यूज़ करके धड़ाधड़ अपना काम कंप्लीट कर सकते हो Python में।
और Python जो है पोर्टेबल है। पोर्टेबल का मतलब ये होता है कि यार मैंने अगर विंडोज़ में Python यूज़ करके कोड लिखा और मैं इसको अगर बाद में जैसे मैं इसको कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम पे चलाना चाहता हूँ Unix पे चलाना चाहता हूँ लिनक्स पे चलाना चाहता हूँ तो मैं वो सब चीज़ें कर सकता हूँ। अब आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो वगैरह को यार लाइक कर दो, कमेंट कर दो और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगे और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ आते रहेंगे। और एक जो मेरा पुराना बंदा था जिसको मैंने सिखाया था Python, लेकिन उसने वीडियो सब्सक्राइब नहीं की थी तो उसको कुछ भी समझ में नहीं आया यार, वो सब कुछ भूल गया था। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो सब कुछ भूल जाओगे यार, फिर क्या करोगे सीख के। तो <laughs> आओ शुरू करते हैं। खैर वो सब मैं मजाक कर रहा था, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप सब्सक्राइब करो। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप सब्सक्राइब करो, अगर कुछ सीखा है तो आप सब्सक्राइब करो, और अगर आपको कुछ चीज़ें पसंद आई हैं या नहीं आई हैं तो वो सब चीज़ें आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो बात करते हैं कि यार Python किसने बनाया और इसको ऐसी ज़रूरत क्या आन पड़ी कि इसको Python बनाना पड़ा। तो जो Python बनाया है वो बनाया है गुइडो वैन रॉसम ने। थोड़ा नाम इसका कॉम्प्लिकेटेड है मेरे लिए एटलीस्ट, क्योंकि भाई ऐसे नाम हमारे इंडिया में तो होते नहीं हैं। तो हाँ भाई, इन्होंने Python बनाया था और मतलब हैट्स ऑफ टू देम, मतलब Python एक ऐसी लैंग्वेज इन्होंने बना दी जिसको आज सीखना लोगों के लिए मतलब बहुत ही पहाड़ हो रहा है। तो I don't know इन्होंने कैसे बना दी वो लैंग्वेज। तो हाँ, इन्होंने ये लैंग्वेज बनाया और इन्होंने इसका नाम Python क्यों दिया, कुछ और क्यों नहीं दिया भाई। उस टाइम पे ये जो थे मोंटी पाइथन्स फ्लाइंग सर्कस की स्क्रिप्ट पढ़ रहे थे, जो कि एक कॉमेडी सीरीज़ है, और वहाँ पे इनको वो टाइटल से क्लिक किया कि यार इसका नाम भी मैं Python रख देता हूँ, ये थोड़ा यूनिक नाम भी है और मतलब क्लिक कर जाएगा। आप भी आजकल देख रहे होंगे जो भी लोग कुछ बना रहे हैं, कुछ नया इनोवेटिव बना रहे हैं, वो उसका नाम थोड़ा यूनिक देते हैं ताकि वो बेसिकली डिफरेंट रहे बाकी चीज़ों से और मिक्सअप ना हो और उसकी एक अलग आइडेंटिटी बन सके। सो ये सब चीज़ें सोच समझ के इन्होंने इसको नाम दे दिया Python. अब बात करते हैं कि यार Python को कौन-कौन यूज़ कर सकता है, इसके लिए कोई हमें लाइसेंस लेना पड़ेगा क्या, या मतलब मैं कितना यूज़ कर सकता हूँ, या ऐसा है कि मैं लाइसेंस लूँ और तब यूज़ करूँ और फिर मतलब और, और इस सब चीज़ों के जो जवाब हैं वो docs dot python dot org slash three slash license dot H T M L में लिखा हुआ है, लेकिन वो सारा इंग्लिश में है। अगर आपको ज़्यादा डिटेल में वो चीज़ें समझ नहीं आती है तो मोटा-मोटा मैं आपको बता देता हूँ कि आप बेसिकली इसको फ्रीली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर कुछ आप बहुत ही तगड़ा कमर्शियल चीज़ बना रहे हैं तो वो ये बोलते हैं कि यार जहाँ भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं आप इनका बताएँ कि हाँ हम ये वाला जो है Python वगैरह यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर मोटा-मोटा बोले तो आप Python को कहीं भी यूज़ कर सकते हो, इट्स फ्री टू यूज़, जो भी आपको जैसे भी यूज़ करना है आप यूज़ करो। इनफैक्ट Python का पूरे का पूरा जो सोर्स कोड है वो अवेलेबल है, आप उसको देख सकते हो और उसमें कुछ आप ऐड करना चाहते हो या कुछ भी करना चाहते हो वो सब चीज़ें आप कर सकते हो।
तो बात करते हैं कि भाई Python किसको यूज़ करना चाहिए या Python की ज़रूरत कहाँ पड़ती है। तो Python की ज़रूरत आजकल हर चीज़ में पड़ रही है, स्पेशली डेटा साइंस वगैरह मशीन लैंग्वेज में तो बहुत ही ज़्यादा इसकी ज़रूरत पड़ रही है। रीज़न ये है कि जो बाकी सब लैंग्वेज है उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें, बहुत ज़्यादा कोडिंग करनी पड़ती है अगर डेटा साइंस आपको करना है तो। और जो Python है, Python में ऐसा बिल्कुल ही नहीं है। कोई भी नया जो बंदा है जिसको आज की डेट में लेस है उसको बस बेसिक कंप्यूटर आता है, उसको उसके अलावा उसको कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आती है, वो बंदा भी बड़े आराम से Python सीख सकता है और बड़े ही आराम से डेटा साइंस या डेटा एनालिटिक्स वगैरह कर सकता है। अगेन डेटा साइंस थोड़ी एक अलग ही कैचिंग वर्ड है यार, उसको लोग काफ़ी प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन डेटा साइंटिस्ट बनना इतना भी आसान नहीं है। आई मीन सिर्फ Python सीखने से कोई डेटा साइंटिस्ट नहीं बन जाता है, लेकिन हाँ Python जो है वो आपका फर्स्ट स्टेप हो सकता है डेटा साइंस वाले डायरेक्शन में जाने के लिए, ठीक है। लेकिन Python सीख के आप अपने आप को डेटा साइंटिस्ट शुरू कर आ, कहना शुरू मत कर देना। तो हाँ फिर Python का यूज़ उसके अलावा यार बहुत सी जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है उसको बनाने में होता है, और इसका आप जो इस्तेमाल वेबसाइट वगैरह बनाने में यूज़ कर सकते हो। कुछ जो मैं बता रहा था आपको, बहुत सी libraries वगैरह इसमें ऑलरेडी बनी होती है, तो वैसे ही बहुत से फ्रेमवर्क्स हैं जो इसमें ऑलरेडी बने हुए हैं, जैसे जेंगो हो गया, फ्लास्क हो गया, ये सब जो है वो आपको वेबसाइट वगैरह बनाने में काम आते हैं। इसके अलावा बहुत से mobile, I mean not only mobile, बहुत से गेमिंग एप्लीकेशन हैं जो आप इसमें Python को यूज़ करके भी बना सकते हो। तो basically I mean only sky is the limit, और I will say कि यार मतलब कोई ना इसका जो है अंत नहीं है, आप बहुत कुछ चीज़ें इसमें कर सकते हो Python में। अब उसके बाद बात करते हैं कि कौन सा वर्जन Python का अभी लेटेस्ट में चल रहा है। तो अभी लेटेस्ट जो Python का वर्जन चल रहा है वो है 3.8। तो यार वर्जन होता क्या है पहले तो, तो लेट्स से जब भाई साहब ने Python बनाया था तो उस टाइम जो भी इन्होंने बनाया था उन्होंने इसको नाम दे दिया Python लेट्स से, और कुछ एक नंबर लगा दिया। क्योंकि कभी भी जब भी आप कोई चीज़ बनाते हो तो हमेशा आप उसमें इम्प्रूवमेंट करते रहते हो, राइट। लेट्स से आपने आ, कोई कुछ भी बनाया यार, लेट्स से आपने घर बनाया तो आप उसका रेनोवेशन करवाते रहते हो कुछ टाइम बाद। तो सिमिलरली जब उन्होंने Python बनाया इनिशियली, उसके बाद उनको बहुत सी चीज़ें, उनको फीडबैक मिला, उन्होंने फिर इम्प्रूवमेंट करना शुरू किया। तो जब भी आप इम्प्रूवमेंट करते हो तो आप बेसिकली आप उसका ट्रैक कैसे रखोगे, आपको कुछ तो एक मैकेनिज़्म चाहिए होगा। तो वर्जन जो है वो मैकेनिज़्म होता है चीज़ों को ट्रैक करने का। तो जब उन्होंने Python बनाया था तो एक बेस वर्जन दिया होगा, उसके बाद जब भी वो कुछ नया ऐड करते हैं तो वो वर्जन नंबर को बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो जैसे पहले Python टू चल रहा था, दो के बाद फिर Python तीन आ गया, फिर Python तीन के बाद थ्री डॉट समथिंग आया, ऐसे ही अब थ्री डॉट एट चल रहा है।
और जो ये Python का वर्जनिंग है वो basically A dot dot B dot C type की अगर बोले तो इसका syntax होता है। तो जो फर्स्ट जब भी कभी वर्जन वन से टू पे जाएगा या टू से थ्री पे जाएगा या थ्री से फोर पे जाएगा तो आप समझ लो कि Python में बहुत ही बड़ा मेजर चेंज हुआ है। ठीक है तो जो फर्स्ट डिजिट है वो आपका मेजर वर्जन नंबर के लिए होता है, वो बहुत ही मेजर चेंज सिग्निफाई करता है। और जो सेकंड है वो माइनर वर्जन नंबर के लिए है। उसमें यानी कि अगर आपको कोई छोटे मोटे चेंज हो गया है जो कि बिल्कुल ही ड्रास्टिकली चेंज नहीं है मतलब उसको कोई दुनिया तहस नहस नहीं हो जाएगी, कोई ऐसा चेंज नहीं है तो उसके लिए ये सिर्फ सेकंड जो डिजिट है वो चेंज करते हैं। जैसे Python अभी थ्री डॉट सेवन चल रहा था, अब थ्री डॉट एट चल रहा है, ठीक है। और उसके बाद जो है थर्ड डिजिट भी कहीं कहीं आपने देखा होगा, जैसे जैसे three dot seven dot two use हुआ या कुछ ऐसा वर्जन आता है, तो इसका मतलब जो लास्ट वाला डिजिट है वो फिक्स पैक या कुछ बग वगैरह होते हैं छोटे मोटे जो जैसे जब Python रिलीज़ करते हैं तब उस टाइम मिस हो गए या टेस्टिंग वगैरह में चेक नहीं हो पाया, तो वो जो लास्ट वाला डिजिट होता है जब भी वो बग वगैरह फिक्स करते हैं तो वो लास्ट वाला डिजिट अपडेट कर देते हैं। तो अगर आपको कोई बोलता है कि यार मेरे को तो Python 3.5 आता है, तुझे कौन सा वर्जन आता है, तो मतलब आप बोलते हो कि आपको 3.6 आता है, तो मैं आई मीन कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा इन सब वर्जन में। लेकिन अगर आप Python 2 या Python 3 की बात करो तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा इन सब में, ठीक है। तो ये मोटा मोटा हम Python वर्जन के बारे में अभी हम लोगों ने सीखा है। तो अब बात करते हैं Python सोर्स कोड की। यार मतलब कुछ बंदों को ना लत होती है कि यार मेरे को तो इसका जो है बेस कोड देखना है और उसमें उंगली करनी है, मतलब कि भाई ने प्रोग्राम बनाया तो बनाया कैसे। तो उस केस में अगर आपको ये Python का बेस कोड देखना है तो आप Python, आप गिटहब डॉट कॉम पे जाइए, वहाँ पे slash Python slash C Python लिखिए और आप पूरे का पूरा Python कैसे लिखा गया है वो पूरा देख सकते हैं। और ये यूजुअली एडवांस जो यूज़र होते हैं वो लोग करते हैं, या अगर आप बहुत क्यूरियस है, आप सीखना चाहते हो तो आप वहाँ पर जाकर भी देख सकते हो। आप देख सकते हो कि बेसिकली प्रोफेशनल चीज़ें कैसे लिखी होती हैं। और अगर गिटहब पे नहीं जाना चाहते हो कोई भी रीज़न से तो Python dot org slash downloads पे जा सकते हो, वहाँ जाके भी आपको सेम चीज़ मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं कि भाई मेरे को तो वीडियो समझ में नहीं आ रही, मैं तो किताब पढ़ूंगा और किताब में पढ़ के ही सीखूंगा, मेरे को भाई बताओ कौन सी किताब ऐसी अच्छी है जिसको मैं मतलब एक बार में पढ़ूँ और Python मेरी समझ में आ जाए। तो उसके लिए यार अब डिपेंड करता है कि अगर आप इंग्लिश आपको आती है, इंग्लिश में सीखना चाहते हो तो बहुत सी जो किताबें हैं वो रेकमेंड की हुई हैं wiki dot Python dot org पे, जो कि आप अभी स्क्रीन पे भी देख सकते हो। लेकिन अगर आप बात कर रहे हो कुछ हिंदी किताबों की तो उसका आइडिया मेरे को भाई बिल्कुल नहीं है। अगर जब मुझे पता चलेगा तो मैं नीचे कमेंट सेक्शन में बता दूंगा।
लेकिन हाँ अगर बात करें Python जो ऑफिशियली या रेफरेंस वगैरह दिया गया है तो वो ये सारी बुक्स हैं। मतलब आप इस साइट पे जाके और भी बहुत सी बुक्स है, जाके देखो यार। और काफ़ी डिफरेंट लैंग्वेज में आप देख सकते हो, जैसे डच जर्मन वगैरह में भी बताया गया कि कौन सी किताबें हैं। तो you can just go there थोड़ा एक्सप्लोर करो, थोड़ा हाथ पर मारो और आपको अच्छी से अच्छी किताब मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं कि यार कोई ऐसा रियल प्रोजेक्ट है जो कि ऑलरेडी Python में बना हुआ हो और सक्सेसफुल चल रहा हो तो हाँ भाई ऐसे बहुत से प्रोजेक्ट हैं। आप Python dot org slash about slash success जो यू आर एल आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो, यहाँ पे जाओ और यहाँ पे बहुत से आपको हज़ारों प्रोजेक्ट्स मिल जाएँगे जो लाइव हैं, जो कि ऑर्गेनाइजेशन में चल रहे हैं और उनकी सक्सेस स्टोरीज़ आपको वहाँ पे पता चल जाएगी। वैसे आज की डेट में बता दूँ, जितनी भी टॉप की कंपनियाँ हैं वो Python यूज़ कर रही हैं और बहुत सारा वैकेंसीज़ हैं, बहुत सारी जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं Python को लेके। ठीक है तो जाओ वहाँ पे देखो किस टाइप के प्रोजेक्ट्स लोगों ने बनाए हैं और अगर आप कुछ सिमिलर टाइप का प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो तो आपको आइडिया भी लग जाएगा कि हाँ यार ऐसा ऑलरेडी चल रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन में तो आप उसका रेफरेंस ले सकते हो, आप उस पर केस स्टडी वगैरह बना सकते हो। अब बात करते हैं ये करियर अपॉर्चुनिटी को तो करियर अपॉर्चुनिटी तो मैं आपको बहुत देर से बता ही रहा हूँ कि Python आजकल जो है पहले नंबर पे है, बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ हो रहा है। अगर आपको सबसे ईजिली कहीं जॉब मिल सकती है तो वो Python language सीख के मिल सकती है। मतलब Python आजकल का मोस्ट फेवरेट लैंग्वेज है। Python के साथ बहुत से फैंसी वर्ड्स अटैच हो गए हैं, जैसे कि डेटा साइंस हो गया, मशीन लर्निंग हो गया। तो अगर आपको Python आता है तो आप डेटा साइंस सीख के डायरेक्शन में जा सकते हो, आप मशीन लर्निंग में जा सकते हो, आप बहुत सी चीज़ें कर सकते हो। इनफैक्ट अगर मेरे को कुछ भी जैसे मेरे को कोई नई जॉब नहीं चाहिए तो भी मैं Python सीख सकता हूँ, क्योंकि बहुत सा ऐसा काम है जो कि मेरे ऑफिस का काम है या मेरे घर का काम है जो कि मैं बड़े आराम से Python यूज़ करके ऑटोमेट कर सकता हूँ। एक शायद मेरे को अभी कहानी याद नहीं आ रही, एक बंदा था, उसने अपना मतलब पूरे का पूरा ऑफिस का काम Python से ऑटोमेट कर रखा था। वो बस ऑफिस में जाके सिर्फ मस्ती मारता था, कंप्यूटर के आगे बैठा रहता था, गेम वेम खेलता था, जो कि शायद उसने Python में बना रखी थी। और वो बंदा अपना समय पे काम कर लेता था। वो इसलिए कर पाता था क्योंकि उसने Python प्रोग्राम लिख रखा था उन सब चीज़ों के लिए। तो बेसिकली वो फूल नहीं था, स्मार्ट बंदा था। उसने Python यूज़ किया, Python सीखा, Python में अपना पूरा ऑफिस का काम ऑटोमेट किया और किसी को बताया नहीं, जो कि उसका स्मार्टनेस था। क्योंकि अगर वो किसी को बता देता तो बॉस उसको बोलता कि भाई अब तो कुछ और कर, क्योंकि ये तो काम तूने ऑटोमेट कर दिया है। तो अब इसके अलावा बात करते हैं इससे आगे कि Python को अगर मुझे Python में कोड लिखना है तो मुझे क्या चाहिए। तो आपको चाहिए सिर्फ Python सॉफ्टवेयर और आपको उसके अलावा चाहिए नोटपैड या नोटपैड प्लस प्लस या कोई भी टेक्स्ट एडिटर, और ये दो चीज़ें यूज़ करके आप धड़ाधड़ कोडिंग लिखना शुरू कर सकते हो।
लेकिन क्या होता है यार, अगर आपको छोटा मोटा प्रोग्राम लिखना है वेलकम टू Python या हेलो वर्ल्ड या कुछ भी ऐसा छोटा मोटा प्रोग्राम जो कि आप हर जगह देख रहे होगे, आजकल बहुत ही मतलब हर जगह छाए हुए हैं Python के छोटे मोटे प्रोग्राम, तब तो आप आराम से नोटपैड या नोटपैड प्लस प्लस यूज़ करो और दो चार दिन कोडिंग करो और आपको खूब मज़ा आएगा। लेकिन अगर आप कोई बहुत ही तगड़ा प्रोजेक्ट बनाना चाह रहे हो, आप कुछ really you know world changing type का कुछ चीज़ें बनाना चाह रहे हो, तो आपको चाहिए होगा आईडी। आईडी बेसिकली है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट और इसको यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से कोडिंग वगैरह कर सकते हो। वो इसलिए कर सकते हो क्योंकि जब भी आप कोड वगैरह लिखने जाते हो तो ये जो भाई साहब है ये आपको बताते हैं कि यार ये वाला syntax ऐसे नहीं ऐसे यूज़ करो, और अगर आप कुछ गलत लिखने लगते हो तो ये भाई साहब आपको अंडरलाइन करके बताते हैं कि भाई ये तुम्हारा कोड गलत लग रहा है, मेरे को कुछ गड़बड़ हो सकती है, तुम इसको देखो, दोबारा लिखो, ठीक करो। तो बेसिकली ये आपको का जो डेवलपमेंट है आपका बहुत फास्ट कर देता है। लेट्स से अगर मेरे को एक कोड नोटपैड पे लिखना है और लेट्स से आईडी में लिखना है तो मे बी मैं आईडी को यूज़ करके मे बी मैं थर्टी फोर्टी परसेंट जल्दी लिख लूँगा। तो अगर नोटपैड में मेरे को लेट्स से लग रहे हैं दस घंटे, तो मैं सेम काम हो सकता है चार से पाँच घंटे में आईडी को यूज़ करके कर लूँगा। लेकिन आईडी कुछ मतलब ऐसा यार कोई आईडी खुद में कुछ कोड नहीं लिखेगा। अगर लॉजिकल जो है प्रॉब्लम है तो वो आपको दोनों जगह आ सकती है, वो नोटपैड में भी आएगा और वो आईडी में भी आएगा। लेकिन आईडी को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है आज की डेट में अगर आप कोई रियल टाइम प्रोजेक्ट बना रहे हो। और आईडी में क्या होता है कि जो ट्रबल शूटिंग वगैरह है वो बहुत आसान है, तो बहुत आसानी से आप ट्रबल शूटिंग कर सकते हो। अगर कुछ एरर वगैरह आ रहा है तो बहुत आराम से आप ट्रबल शूटिंग वगैरह कर सकते हो। और स्पेशली अगर यार आपकी कंपनी वगैरह है और आप मतलब आप सैलरी देते हो लोगों को Python में कोड करने के लिए, तो उस केस में तो आपको आईडी यूज़ करना ही पड़ेगा, क्योंकि आईडी में काम बहुत जल्दी हो जाता है। तो उससे क्या होगा बेसिकली आप किसी बंदे को अगर दस दिन के लिए हायर कर रहे हो तो दस दिन की बजाय आप वो सारा काम यूजिंग आईडी आप चार या पाँच दिन में करवा पाओगे। तो बेसिकली आपके पैसे वैसे उसमें काफ़ी बच जाएंगे। तो स्टार्टअप वगैरह के लिए ऑब्वियसली यूजिंग आईडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात करते हैं कौन से आईडी जो हैं जो कि आजकल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। तो जो बात करूँ तो विजुअल स्टूडियो, पाईचार्म और जुपिटर नोटबुक, ये तीन चीज़ें हैं जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं। जब भी कोई Python कोड वगैरह लिखने जाता है तो वो या तो वो पाईचार्म में लिख रहा होता है या विजुअल स्टूडियो में लिख रहा होता है या जुपिटर नोटबुक में लिख रहा होता है। तो अगेन जब भी आप Python सीखोगे तो Python का लेना देना इन आईडी से नहीं है। जो भी Python के syntax है वो सेम रहेंगे, चाहे आप पाईचार्म में लिखो, चाहे विजुअल स्टूडियो में लिखो, चाहे जुपिटर नोटबुक पे लिखो, चाहे आप नोटपैड पे लिखो, नोटपैड प्लस प्लस पे लिखो, या चाहे आप अपनी कॉपी किताब पे लिखो। सो जो कोड है आपका वो syntax है वो सेम रहेगा। तो इसमें आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है कि यार उसने कोड बनाया पाईचार्म में और उसने मेरे को अपना कोड दिया, मैं तो जुपिटर नोटबुक यूज़ करता हूँ, अब मेरा कोड चलेगा कि नहीं चलेगा। तो भाई आपका कोड बिल्कुल चलेगा, सिर्फ आपने डिफरेंट आईडी यूज़ किया है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपका जो कोड है वो चलेगा।
अब बात करते हैं कि हम लोग कौन सा आईडी यूज़ करने वाले हैं। तो हम लोग यूज़ करेंगे जुपिटर नोटबुक। तो रीज़न इसका ये है कि भाई ये बहुत ही आराम से, आसानी से इंस्टॉल हो जाता है और कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं करना पड़ता है। रीज़न ये है कि एक पैकेज आता है एनाकोंडा, एनाकोंडा में जुपिटर नोटबुक और Python दोनों चीज़ें ऑलरेडी होती हैं। तो मैं एनाकोंडा डाउनलोड करूँगा, इंस्टॉल करूँगा और मेरा सब कुछ चलना शुरू हो जाएगा। इसलिए हम लोग जुपिटर नोटबुक यूज़ करने वाले हैं। अगर आप एनाकोंडा के बारे में ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हो तो यार उसके लिए ऑलरेडी एनाकोंडा ने वेबसाइट बना रखी है, उसमें बहुत चीज़ें डिटेल में लिखी हुई हैं, तो वहाँ जाके देख लो। लेकिन अगर आपको शॉर्ट में बताऊँ तो एनाकोंडा आप यूज़ करो, डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो और Python प्रोग्राम लिखना शुरू कर सकते हो जुपिटर नोटबुक में। इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है और बहुत ही आसानी से समझ आ जाती है। तो अब बात करते हैं कि एनाकोंडा को डाउनलोड कैसे करना है और इंस्टॉल कैसे करना है। तो उसके लिए आप जाओ docs dot anaconda dot com slash anaconda slash install, या आपको इतना बड़ा यू आर एल याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट गूगल पे जाओ और एनाकोंडा लिखो, डाउनलोड एनाकोंडा या इंस्टॉल एनाकोंडा ऑन विंडोज़ लिखो और आपको जो पहला लिंक मिलेगा उस लिंक पे क्लिक करो, आप यहाँ पे आ जाओगे। तो यहाँ पे आने के बाद लेफ़्ट साइड में आप देख सकते हो पूरे स्टेप्स वगैरह बता रखे हैं कि इंस्टॉल ऑन विंडोज़ करना है या आपको इंस्टॉल ऑन मैक ओएस करना है या लिनक्स पे इंस्टॉल करना है या कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम पे इंस्टॉल करना है। तो मोस्ट ऑफ द बंदे जो हैं विंडोज़ के ही होता है उनके पास, स्पेशली अगर वो I mean kind of home PC use कर रहे हैं तो उनके पास मोस्टली विंडोज़ रहता है। तो आप इंस्टॉलिंग ऑन विंडोज़ पे क्लिक करो। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो राइट साइड में जो है इंस्टॉलिंग ऑन विंडोज़ के पूरे स्टेप्स वगैरह दिए हुए हैं। तो ये बहुत ही आसान स्टेप्स हैं, इसको मैं करके कुछ आपका टाइम ख़राब नहीं करना चाहता। जो नंबर वन पे आप देख सकते हो डाउनलोड द एनाकोंडा इंस्टॉलर दिया गया है, तो ये लिंक दिया गया है, इस पर क्लिक करके आप जो है सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हो। तो अगर मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ और open link in new tab करता हूँ तो नए टैब में ये जो अगर आप बिल्कुल स्क्रॉल डाउन करते हो, नीचे जाते हो, तो आप देख सकते हो कि विंडोज़ 32 बिट और 64 बिट दोनों अवेलेबल हैं। जो सा आपको चाहिए उस पर क्लिक करो, डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। अब जैसे मैंने 32 बिट पे किया तो आप यहाँ देख सकते हो डाउनलोडिंग शुरू हो गई है। जो सॉफ्टवेयर है लगभग चार से साढ़े चार सौ एम बी का सॉफ्टवेयर है, तो आप देख लेना स्पीड वगैरह सही होनी चाहिए, तो इंटरनेट स्पीड सही है तो बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाएगा, अदरवाइज़ थोड़ा बहुत ये टाइम ले सकता है। ठीक है, तो आपने ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया, उसके बाद जैसे इस पर डबल क्लिक करो और उसके बाद जो आपको पहली स्क्रीन दिखेगी वो ये वाली स्क्रीन दिखेगी। यहाँ पे ये आपको बोलेगा कि आप कहाँ इंस्टॉल करना चाहते हो, आप C ड्राइव में करना चाहते हो या कुछ चेंज करना चाहते हो। तो यूजुअली मैं पाथ वाथ चेंज नहीं करता हूँ, डिफ़ॉल्ट में बड़े आराम से चलता है। तो आप इसको बस नेक्स्ट करो, बाय डिफ़ॉल्ट ये जो है C ड्राइव में इंस्टॉल हो जाएगा। नेक्स्ट करो, उसके बाद इंस्टॉल पे क्लिक करो, उसके बाद फिर से ऑप्शन आएगा, उस पर नेक्स्ट पे क्लिक करो।
उसके बाद फिनिश पे क्लिक कर दो, दैट्स इट. इसको इंस्टॉल करने में ज़्यादा से ज़्यादा मुझे जो लगे थे वो छः से सात सेकंड लगे थे, आपको भी शायद कुछ इतना ही टाइम लगेगा। ठीक है, तो आपने जब ये इंस्टॉल कर लिया, इसके बाद जो आपको करना है वो ये करना है कि आप स्टार्ट पे जाइए और जुपिटर लिखिए। अब आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने स्टार्ट या सर्च में गया, मैंने जुपिटर लिखा और जुपिटर नोटबुक मेरे को यहाँ दिख रहा है, ब्रैकेट में एनाकोंडा थ्री लिखा हुआ है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये बेसिकली जुपिटर नोटबुक लॉन्च करेगा। अब इसको आप मिनिमाइज़ कर दो और आप देख सकते हो ये एक्चुअली एक नया विंडो खोल रहा है और ये इसने वेब इंटरफेस पे ये वाला जुपिटर का इंटरफेस खोल दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एड्रेस बार में लोकल होस्ट और colon eight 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 four times दे रखा है। तो ये जो है डिफ़ॉल्ट यूआरएल होता है। जैसे अगर मेरे को अगर दोबारा खोलना है या नए टैब में खोलना है तो मैं लिखूँगा local host colon eight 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 eight, ठीक है, फोर टाइम्स लिखूँगा, मतलब चार बार लिखूँगा और एंटर मारूंगा तो मेरा जुपिटर नोटबुक खुल जाएगा। लेकिन अभी आप मेरे टास्क बार पे देख सकते हो ये जो जुपिटर पे हमने क्लिक किया था वो वाला स्टिल ओपन है, तो इसको मैं मिनिमाइज़ करके छोड़ देता हूँ। अगर आप इसको बंद कर देंगे या आप इसको क्लोज़ कर देंगे तो आपका ये जो ब्राउज़र है उस पर जुपिटर नहीं खुलेगा। ठीक है, जब भी आपको काम करना है तो आपको मेक श्योर करना है कि ये वाला आपका जुपिटर जो है एनाकोंडा चल रहा है। और जब भी आप शट डाउन करते हो अपना सिस्टम, उसके बाद अगेन आपको दोबारा से स्टार्ट में जाके जुपिटर पे क्लिक करके स्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो जब भी आपको प्रोग्रामिंग करनी है आप जस्ट मेक श्योर करो कि आपका चल रहा है। अगर नहीं चल रहा है तो इसको पहले चलाओ, उसके बाद आप अपना कोड लिख लिख पाओगे। तो मैं क्लिक करने वाला हूँ न्यू पे। न्यू पे क्लिक करके मैं जाऊँगा Python थ्री पे। ओके, और यहाँ जो है यहाँ पे हम अपना कोड लिखना शुरू करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो जुपिटर का इंटरफेस है इसको समझ लेते हैं। तो अगर आप व्यू पे जाते हो और टॉगल हेडर पे क्लिक करते हो, बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है आपको ऐसा दिख रहा होगा। ठीक है, तो ये जो जुपिटर है यहाँ पे लिखा हुआ है, जुपिटर का लोगो है, उसके साथ में जो है अनटाइटल्ड लिखा होगा। हो सकता है अनटाइटल्ड ज़ीरो, अनटाइटल्ड वन कुछ ऐसा लिखा हो, तो आप उस पर क्लिक करो और आप इसको कुछ नया नाम दे सकते हो। तो इस केस में मैं दे रहा हूँ इसको Python test zero one dot P Y. तो जब भी आप Python प्रोग्राम लिखते हो तो उसका एक्सटेंशन जो है डॉट पी वाई होता है, तो डॉट पी वाई लिखो इन द एंड में और इसको रीनेम पे क्लिक कर दो। अब आप देख सकते हो कि इसका नाम चेंज हो गया है, Python zero one Python test zero one dot py हो चुका है। अब ये वाला जो एरिया है इसकी बात करते हैं, तो ये वाला जो एरिया है इसको बोलते हैं सेल। तो आप Python में जब आप जुपिटर नोटबुक यूज़ करके कोड लिखोगे बेसिकली, तो आप सेल में कोड लिखोगे। यहाँ पे अब मेरे को अपना जो फर्स्ट प्रोग्राम लिखना है जो कि बड़ा फेमस होता है हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम, तो उसके लिए मैं प्रिंट यूज़ करूँगा। अगर आप थोड़ा बहुत अगर आपको C language ऑलरेडी आता है तो आप देखोगे कि जो Python है C से काफ़ी मिलता जुलता है। उसका रीज़न ये है कि Python जो है वो C लैंग्वेज को यूज़ करके लिखा गया था। अब चलते हैं यहाँ पे, जैसे मेरे को हेलो वर्ल्ड प्रिंट कराना है, तो अगर मेरे को कोई भी स्ट्रिंग लिखना है या मेरे को कोई भी सेंटेंस लिखना है तो मैं उसको कोट्स में लिखूँगा। तो मैंने सिंगल कोट्स स्टार्ट किया और उसके बाद आपने देखा आईडी ने जो क्लोजिंग कोट्स था वो ऑटोमेटिकली लगा दिया, यानी कि मेरा कुछ माइक्रो सेकेंड इसने बचा दिया टाइम। अब मैं इसके अंदर लिखूँगा हेलो वर्ल्ड, तो आपका जो है पहला प्रोग्राम जो हेलो वर्ल्ड वो रेडी है और इसको चलाने के लिए मेरे को कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करना है। तो कंट्रोल दबाइए, उसको दबाए रखिए और एंटर पे क्लिक कीजिए। आप देख सकते हो इस सेल के नीचे जो भी लिखा हुआ आ रहा है ये आपका प्रोग्राम का आउटपुट है। अब let's say आपको जो ये आप ये थोड़ी इसको आप लार्ज उसमें व्यू में देखना चाहते हैं, आप ये ऊपर वाला एरिया आपको नहीं चाहिए तो उसके इसमें आप व्यू पे क्लिक करो और टॉगल हेडर पे क्लिक करो तो जो भी जुपिटर का लोगो वोगो था वो सब चला जाएगा, आपका जो वर्किंग एरिया है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। अगर let's say आपको, आपको कंट्रोल एंटर वगैरह नहीं यूज़ करना है प्रोग्राम को रन करने के लिए तो उस केस में आप व्यू पे क्लिक करो, टॉगल टूल बार पे क्लिक करो तो ये जो है छोटा सा एक टूल बार आ जाता है। अब रादर देन मैं कंट्रोल एंटर शॉर्टकट यूज़ करूँ, मैं रन पे क्लिक कर सकता हूँ इस कोड को रन करने के लिए। तो आपको अगर मल्टीपल लाइंस का कोड लिखना है तो एंटर प्रेस कीजिए, फिर से प्रिंट पे जाइए, कुछ और लिखना है जैसे वेलकम टू Python तो वो वगैरह आप लिख सकते हो। फिर से इसको कोड रन करने के लिए कंट्रोल एंटर प्रेस करो, आप यहाँ पे देख सकते हो कि कोड जो है एग्जीक्यूट हो चुका है। अब बात करते हैं हम लोग की, ये तो हो गया एक सेल। अगर ऐसा पॉसिबल है कि अगर मैं मल्टीपल सेल्स क्रिएट कर सकूँ तो हाँ वो पॉसिबल है। आपको शिफ्ट के साथ एंटर प्रेस करना है और नया सेल क्रिएट होता जाएगा। तो जितनी बार मैं शिफ्ट एंटर प्रेस करूँगा उतनी बार नया सेल क्रिएट होता जाएगा और मैं किसी भी सेल में कोड लिख के और उसको चला सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ टू प्लस टू। अब टू प्लस टू सबको पता है फोर होता है और अगर मैं कंट्रोल एंटर प्रेस करता हूँ तो इसका आउटपुट जो है यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, तो ये वाला जो कोड आपने लिखा है ये बिल्कुल डिफरेंट है इस वाले कोड से। इसकी आउटपुट आपको यहाँ दिख रही है और इस वाले कोड की आउटपुट आपको इस सेल के नीचे दिख रही है। और अगर आप सारा कोड एक ही उसमें एक ही सेल में लिखना चाहते हो तो आप वैसा भी कर सकते हो। तो यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके कट करूँगा और यहाँ पे लेट्स से मैं एंटर करके इसको यहाँ पेस्ट कर दूँगा। पेस्ट करने के लिए आप control C control V use कर सकते हो, कॉपी पेस्ट वगैरह करने के लिए सेम चलता है जो कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वगैरह में चलता है। अब यहाँ पे मैं कंट्रोल एंटर फिर से प्रेस करूँगा, आप देख सकते हैं जो आउटपुट है hello world welcome to Python और फोर आ गया है यहाँ पे। और ये वाला जो फोर आप देख रहे हो यार पुराना आउटपुट है, वो अभी भी यहाँ पे पड़ा हुआ है। अगर आपको इसको हटाना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल एंटर प्रेस करो तो ये ब्लैंक हो जाएगा।
ठीक है तो ये अभी तक मतलब बेसिक चीज़ें होपफुली क्लियर हो गई हैं। अब हम आगे जो है रियल प्रोग्रामिंग सीखना शुरू करेंगे। अभी तक जो भी हमने सीखा वो सिर्फ बहुत ही बेसिक चीज़ें थी या बहुत ही फ़न वगैरह था, मतलब कुछ ज़्यादा इसमें ख़ास किया नहीं है हमने। सिर्फ हम अभी शुरू किया है, थोड़ा सा वार्म अप टाइप का किया है, अभी हमें बहुत लंबा मैराथन तय करना है, तो उसके लिए बने रहो, वीडियो वगैरह जो है लाइक करते रहो तो मैं आगे वीडियो बनाऊंगा। अगर कुछ ज़्यादा लोगों ने पसंद नहीं किया तो मैं अपना टाइम ख़राब नहीं करूँगा वीडियो बनाने में। और सब्सक्राइब कर दो यार, बिकॉज सब्सक्राइब करोगे तो आपको नोटिफिकेशन पता चल जाएगा जैसे ही मैं वीडियो नया अपलोड करूँगा।